ककड़ी की बेल पर लगने वाले कीटों का जैविक विधि से कैसे करें उपचार। दोस्तों, मैं latif qureshi, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel latif qureshi best gardening. दोस्तों, इस समय ककड़ी की बेलें लगी हुई होंगी आपकी छत पर या खेतों पर, तो उसमें जो कीड़े वगैरह लगते हैं उसका बहुत ही सरल और सस्ता उपाय बताने जा रहा हूँ। पूरा वीडियो देखें और आप अपने खेत पर या गमलों में इसको करके भी देखें ताकि आपको इससे फ़ायदा हो और आप अधिक से अधिक ककड़ी की बेल से ककड़ी प्राप्त कर सकें। दोस्तों, इसके लिए आपको 100 ग्राम जो राख होती है, चूल्हों में जो कंडे जलाए जाते हैं, उपले जलाए जाते हैं, उसकी जो राख मिलती बनती है, उस राख को आपको लेना है 100 ग्राम और उसी राख में आपको 50 ग्राम चूना मिलाना है और इसको 4 से 5 लीटर पानी में मिलाएं और उसको थोड़ा समय के लिए रखकर छोड़ दें। हिलाने के बाद 4 से 5 घंटे बाद आप इसमें 5 लीटर पानी और मिलाकर इस तरल पदार्थ को छान लें। छानने के बाद आपको अपने ककड़ी की बेल पर इसका छिड़काव करना है शाम के समय या सुबह के समय। आप देखेंगे कि जितने भी आपके ककड़ी की बेल पर जो कीट लगते हैं वह सारे के सारे इस एक छिड़काव से ही आपके खेत से दूर चले जाएंगे और आपकी फसल को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे और साथ ही साथ आपका उत्पादन भी बढ़ जाएगा। तो उम्मीद है जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल।